कहते हैं एक दिन वर्षों का संघर्ष अब बहुत खूबसूरत ढंग से आपसे टकराता है, यानी दूसरे शब्दों में निरंतर परिश्रम कभी भी व्यर्थ नहीं जाता। इस कहावत को यदि भारत के परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो ये एकदम सत्य प्रतीत होता है, क्योंकि भारत ने खुद को सशक्त बनाने के क्रम में जो संघर्ष किया उसका परिणाम आज पूरा विश्व देख रहा है। संघर्ष के आग में तपकर भारत आज जितना चमक रहा है, शायद ही कोई अन्य देश आज इतना चमक रहा हो। कभी जो भारत की ओर आँख उठाकर भी नहीं देखते थे, आज मस्तक झुकाकर उसके कूटनीति का लोहा मानने को विवश हैं। नमस्कार, स्वागत है आपका टीएफआई पर, जो है देश का सबसे विश्वसनीय ऑल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल, और मैं अनिमेश पांडे आपको अवगत कराऊँगा कि कैसे भारत की वर्तमान कूटनीति के समक्ष पाश्चात्य जगत, विशेषकर अमेरिका भी नतमस्तक है। इससे पूर्व कि हम आगे बढ़े, यदि आपको हमारे विचार पसंद आते हैं तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हैं और आप हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें और चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। तो अविलंब आरंभ करते हैं। भारत की विकास यात्रा आज जिस बुलंदी पर पहुँच चुकी है वो अन्य देशों के लिए उदाहरण है। भारत जितने मुखर स्वर के साथ विश्व पटल पर अपने बात को रखता है, वो भारत की शक्तिशाली स्थिति को दर्शाता है। शक्तिशाली भारत की शक्तिशाली अर्थव्यवस्था भारत को विश्व पटल पर एक विशिष्ट दर्जा प्रदान करती है, जिसके कारण विश्व भर के देश आज भारत के साथ अच्छे संबंध बनाने के इच्छुक हैं। एक समय पर खाद्य पदार्थ देने के नाम पर भारत का उपहास उड़ाने वाला अमेरिका भी आज उससे अच्छे संबंध बनाने की हर संभव प्रयास कर रहा है। यह भारत के सशक्त नेतृत्व का ही कमाल है कि कल तक पश्चिमी देशों के धमकाने पर चुप हो जाने वाला भारत आज उनको उन्हीं की भाषा में जवाब दे देता है। वो कैसे? अब ना ही भारत किसी के कहने से अपने आर्थिक हितों से समझौता करता है और ना ही वह किसी की चिकनी चुपड़ी बातों में आता है, और यही बात हाल ही के शंघाई कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन के सम्मेलन में स्पष्ट सिद्ध हुई है, जहाँ पर उन्होंने पाश्चात्य जगत के चिकनी चुपड़ी बातों और उनके दोगले स्वभाव की पोल खोलकर रख दी। इसका प्रचंड प्रमाण रूस यूक्रेन युद्ध के पश्चात देखने को भी मिला है। इस युद्ध के दौरान पश्चिमी देशों ने भारत के विरुद्ध उस पर रूस के विरुद्ध बोलने एवं अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर उसके विरुद्ध मतदान करने को लेकर काफी दबाव बनाया था, परंतु भारत ने इनकी एक ना सुनी। उल्टे भारत ने अपनी मित्रता को निभाते हुए रूस के विरुद्ध सार्वजनिक रूप से कभी कोई वक्तव्य नहीं दिया। ऊपर से रूस के सस्ते मूल्यों पर कच्चे तेल का क्रय और बढ़ा दिया, जिससे अमेरिका समेत पश्चिमी देशों को भरसक मिर्ची लगी। और ये देश प्रारंभ में तो भारत के विरुद्ध जमकर बोले, परंतु जैसे ही भारत की शक्ति का उन्हें आभास हुआ वैसे ही वह अनुनय विनय पर उतर आए और अमेरिका समेत पश्चिमी देशों ने एक सुर में यह माना कि भारत और रूस का संबंध सबसे हटकर है। परंतु भारत द्वारा किए गए कृत्यों से इन देशों के मन में भारत के प्रति शंका जगने लगी थी। अब रूस तो भारत के विकास के लिए महत्वपूर्ण साझेदार है, परंतु अमेरिका एवं अन्य पश्चिमी देश भी भारत के उत्तम विकास के लिए अति महत्वपूर्ण है। ऐसे में उनके मन में किसी भी प्रकार की शंका भारत के उत्तम विकास के पथ में बाधा बने, ऐसे में पीएम मोदी राजनीति के क्षेत्र में यूँ ही मंझे हुए खिलाड़ी नहीं माने जाते। अतः उन्होंने मौके को भापते हुए एससीओ के सम्मेलन में Putin को ऐसी बात बोली कि पश्चिमी देश भी चौंक गए और उन्होंने गदगद होते हुए
पीएम मोदी की प्रशंसा में उनके गुणगान गाने लगे।
परंतु पीएम मोदी ने ऐसा क्या बोल दिया? असल में पीएम मोदी ने शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के सम्मेलन में रूस के राष्ट्रपति Putin के समक्ष यह कहा कि मेरी Putin से पहले ही युद्ध को लेकर बात हुई थी और मैंने पहले ही कहा था कि यह युग युद्ध का युग नहीं है। फिर क्या था, अमेरिका समेत अन्य पश्चिमी देशों की मीडिया ने इस कार्य के लिए पीएम मोदी की जमकर प्रशंसा की। पश्चिमी देशों के मन में उपजी शंका का यह कृत्य काफी हद तक समाप्त करने में सहायता करेगा। एक परिपक्व देश की परिपक्व नेता की पहचान होती है कि कब कौन सी बात किस समय पर कहां करनी है, और ऐसे में भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री इस कला में काफी निपुण हैं। तभी तो उनके द्वारा किए गए इस कार्य में यह सिद्ध होता है कि कैसे सांप भी मर गया और लाठी भी नहीं टूटी।